बेरोजगारी के मारे 14 साल का बच्चा काम कर रहा है नितिय जी सरम आना चाहिए इस राज्ज में आपके जैसे सरकार में बच्चे तक काम करने पर मजबूर है इतना घोटाला हो रहाए कि बिहार गरीब हो चुका है और बच्चे तक को काम करना पड़ा है रोजगार देख सक जाएं दोस्तों बिहार के विकास की एक और तस्वीर दिखाएंगे किस तरह बिहार में जब सड़क बनता है उसमें घोटाला होता है घोटाले के बाद सड़क दब जाता है और सड़क इस लिए दबता है कि इस रोड का मैक्सिमुम वेट जो यह अपने आप में सह सकता है भार वो है 27 अभी इंजिनियर जी ने कहा लेकिन इस रोड पे गाड़िया चलती है और लोड़ेर 40 वाली उससे पहले यह दिखा दे हैं कि 40 वाली गाड़ियों से इस तरह आप तो धस गया और यहां देखिए यह कौन सा गाड़ी चला था जी कि यह उड़ गया है अब बता का चीत्र देखकर आप हैरान हो जाएंगे अब मैंने बताया था कि किस तरह अबर लोड़ेर गाड़ियों के कारण यह हाल होता है सड़कों का देखिए यहां कितना दब गया है यह रोड फट चुका है बने हुए मात्र एक साल से जादा नहीं हुआ है और एक साल में इसका बड़क का भाग नहीं है तो नहीं भटा हुआ है लेकिन एक बात और सवाल है कि क्या ऐसा कास्टिंग होता है क्या डश्ट ऐसे डालने का प्रकिरिया है एक भी इंजिनेरिंग का मुझे बता दे कोई कि इस तरह से रोड का मेंटेन किया जाता है उपर से डश्ट डाला जा बढ़ जाएगा लेकिन बिहार के काविल इंजिनियरों को कौन बताए कि कि से रोड बनाया जाता है यहां सो हजार कडोर का पूला गिर जा रहा है अब पता नहीं चल रहा है कि भीहार में भरष्टचार ऐसा की जगह जहां नहीं हो रहा है एसे कोई छेत्र नहीं मिलेगा जहांकि भरष्टाचार नहीं होता आप देख सकते हैं इस ड में आपके जैसे सरकार में बच्चे तक काम करने पर मजबूर है इतना घोटाला हो रहा है कि बिहार गरीब हो चुका है और बच्चे तक को काम करना पड़ा है रोजगार के लिए अगर वह काम नहीं करेगा तो क्या खाएगा आप ही बताइए किस तरह बिहार में जो यह पिसर है इसका देख रेक में डिस्टिक के वह अगर ध्यान दिये होते तो रोड का यह हालत नहीं होता और रोड के मेंट्रेनेंसी के नाम पर यह पैसे उगाही करने का नोटंकी नहीं किया जाता है देखिए डश्ट का में थोड़ा क्यालिटी दिखा देखिए अब देख सब्सक्राइब करेंगे और सारा भष्टाचार मिला देंगे इसलिए अभी गर्क में जा रहा है और यहां का जो तरक्की है सब मिट्री में धूली थो जा रहा है थोड़ा सा सोचने वाला बात है और बीहर सरकार कर क्या सकते है उसके सामने 2000 कौर्टर का पूल गिर सकता है तो इस रोड की आउकाद ही क्या है ज्यादा कुछ नहीं कहना बस विडियती है डिश्टिक मेजिस्टेट से कि आप अपने स्कूटनिव इंजीनियर जो भी है और जो डीडी सी है और जो कार्यपाला का वियतनता है छोड़ा सा उनको बुद्धी दीजिए ताकि इन सब जो घ खोटाले और घपले हो रहा है इसमें रोख हो सके जहिंद